Guys welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोग के साथ एक DIY hair pack share करने वाली हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैं बनाऊंगी उसका लाइक भिगोने वाला वाटर। ओके, तो मैंने सबसे पहले वन ग्लास वाटर ले लिया हुआ है। उसके बाद इसको उबालना है। इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स हम लोग ऐड करेंगे जो हमारे हेयर के लिए बेनिफिशियल होता है। सो, यहाँ पे मैं सबसे पहले डालूंगी वन टेबल स्पून चाय की पत्ती, जो कि हमारे हेयर में एक अच्छा सा शाइन प्रोवाइड करती है। हमारे हेयर को लॉन्ग सिल्की शाइनी स्मूथ बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है और एक अच्छा सा कलर भी प्रोवाइड करती है। ओके, तो उसके लिए मैंने सबसे पहले लिया है वन से टू टेबल स्पून चाय की पत्ती, जैसा आप लोग देख पा रहे हो, और इसको अच्छे तरीके से उबालना है। और इसमें एक दो और छोटे मोटे इंग्रेडिएंट्स मैं ऐड करूंगी जो कि पूरे घर में आपके अवेलेबल होंगे। ओके, वीडियो पसंद आ रही हो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नया है सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और यहाँ पे गाइस दूसरा इंग्रेडिएंट्स आप लोग देख सकते हो, अनियन के छिलके हैं। ओके, अनियन के छिलके जो होते हैं हमारे हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। जितने उसके लाइक अनियन होता है उतने ही उसके छिलके होते हैं, तो भाई उसी को ना यूज़ कर लें हम लोग। तो आप लोग देख सकते हो मैंने अनियन का छिलका लिया हुआ है। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लेमन छिलके भी है एंड लेमन भी बोल सकते हो, जिससे लेमन निचोड़ लिया गया हो, आप लोग देख पा रहे हो। वैसे फ्रिज में पड़ा था तो उसको ऐड कर लिया। इससे क्या होगा, डैंड्रफ की समस्या नहीं होगी, साथ में ये भी हमारे hair growth को प्रमोट करता है। ओके, इसको कुछ देर के लिए उबालना है। जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो इसको स्ट्रेन करना है। Then हम लोग बनाएंगे अपना DIY hair pack. Okay, ये जो हेयर पैक मैं बता रही हूँ उसको एक से दो घंटे के लिए रखना है, क्लीन हेयर पे लगाना है, उसके बाद वॉश कर देना है। ओके, और आप चाहो तो इसमें हिना भी यूज़ कर सकते हो, लाइक हिना पैक भी इससे रेडी कर सकते हो और इससे अपने हेयर पे स्प्रे भी कर सकते हो। लेकिन हम लोग यहाँ पे DIY hair pack बनाने वाले हैं, उसके लिए मैंने इसको उबाला हुआ है। ओके, उसके बाद इसको स्ट्रेन करके मैं यूज़ करूँगी। आप लोग को भी सेम प्रोसेस से करना है, बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट मिलेंगे वीक में दो बार अगर आप लोग यूज़ करते हो तो, ठीक है। एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो भी मेरा पानी हुआ था उबाल के उसको छान लेना है। और छानने के बाद इसमें मैं और अपना इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिया है वन टेबल स्पून कलौंजी एंड मेथी का पाउडर। मेथी बोले तो फेनुग्रीक सीड का पाउडर एंड कलौंजी बोले तो ब्लैक अनियन सीड का पाउडर। ओके, यहाँ पे मैं ले रही हूँ आंवला पाउडर, इंडियन गूसबेरी का पाउडर जो होता है वो यहाँ पे वन टेबल स्पून मैं ले रही हूँ। जैसा आप लोग देख पा रहे हो मेथी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है हेयर केयर में और उतना ही कलौंजी भी पसंद है, आंवला भी उतनी ही गुडनेस देता है। उसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे हिबिस्कस फ्लावर का पाउडर वन टेबल स्पून। और अगर इसका फ्रेश फ्लावर हो तो आप लोग उसी को यूज़ करना, गुड़हल का फूल जिसे लोग पूजा में भी यूज़ करते हैं और मतलब भगवान की पूजा में। और उसके बाद यहाँ पे इसको अच्छे तरीके से मिला लेना है। आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है ये देखने में। और थोड़ी देर में ये थिक होता जाएगा because जो मेथी है और जो कलौंजी है वो सोप करेगा, इसको सोक करेगा। ओके, फिर यहाँ पे मैं रोजमेरी लीफ का पाउडर ले रही हूँ, डैंड्रफ की समस्या दूर करेगा, हेयर फॉल hair growth सबको कंट्रोल करेगा। ओके, hair growth को बढ़ाएगा एंड हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा। ओके एंड डैंड्रफ की समस्या, इची या स्कैल्प की समस्या है उसको भी दूर करेगा। बहुत ही बेनिफिशियल है हेयर स्किन सबके लिए। ओके उसके बाद इसको भी अच्छे तरीके से मिलाना है। मिलाना यहाँ पे एक बहुत बड़ा समस्या हो जाता है क्योंकि वो पानी है और इसमें थोड़ा छोटा-छोटा गोल-गोल सा बनने लगता है, तो उसको अच्छे से मिक्स करना होता है। आप चाहो तो सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्सी में डाल के पानी के साथ भी घुमा सकते हो, उससे फटाक से हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपका, ठीक है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी यहाँ पे ब्राह्मी पाउडर, जो कि हमारे हेयर के लिए बहुत ही अच्छा है। वैसे इसमें ब्राह्मी भृंगराज दोनों था, मैंने रखा हुआ था तो मेरा भृंगराज खत्म हो गया था, थोड़ा सा बचा था तो मैंने इसी में मिक्स कर लिया। सो, इसमें मानो तो ब्राह्मी एंड भृंगराज दोनों ही पाउडर है, तो मैंने वन टेबल स्पून भर के ले लिया हुआ है। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग हर चीज़ की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। आपको ज़्यादा डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो जहाँ पे मैंने नींबू और प्याज के छिलके चाय की पत्ती डाल के उबाला है, वहाँ पे आप नीम के पत्ते भी यूज़ करके उबाल सकते हो, या फिर इसी पे जहाँ पे हम लोग पाउडर यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे अगर आपके पास नीम के पाउडर हो तो वो यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो उसी पानी के साथ तुलसी के पाउडर को उबाल सकते हो। तुलसी के पाउडर उबालना नहीं चाहते हो, उसका पाउडर है वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, या फ्रेश है तो उसको भी पीस के यूज़ कर सकते हो। It's totally up you, आप कैसे यूज़ करना चाहते हो ये आपके ऊपर है। ओके अगेन मैं यहाँ पे मेथी एंड कलौंजी का पाउडर ले रही हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये दोनों इंग्रेडिएंट्स हेयर केयर में, और आपको भी यूज़ करना चाहिए अगर आपके मेरे तरह एक दो हेयर वाइट हो रहे हैं तो, या फिर हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो। ओके एंड यहाँ पे अच्छे तरीके से इसको मिलाना है, आप लोग देख पा रहे हो, और ये थोड़ी देर में थिक हो जाएगा। ओके और ये सारे पाउडर्स, आंवला पाउडर और जो कुछ भी ज़्यादातर पाउडर मेरे घर के ही बनाए हुए हैं, इसलिए मैंने इसको एक बार मिक्सी में भी चलाया था आधे घंटे एक घंटे के लिए भीगने रखने के लिए, भीगने रखने के लिए छोड़ने के बाद, क्योंकि ये गर्म पानी था, आधे एक घंटे में भीग गया सारा पाउडर अच्छे से। उसके बाद जस्ट मैंने इसको मिक्सी में घुमा लिया ताकि फाइन पाउडर हो जाए। ओके अगर आपका मार्केट वाला पाउडर है तो आपको घुमाने की ज़रूरत नहीं, वो काफ़ी फाइन होता है। मैंने सारे पाउडर्स घर पे बनाए इसलिए मुझे पीसना पड़ा। ओके यहाँ पे मैं फ्रेश कड़ी पत्ता ले रही हूँ। कड़ी पत्ता आप लोग देख पा रहे हो हमारे hair growth को प्रमोट प्रमोट करता है, डैंड्रफ की समस्या को दूर करता है। धीरे धीरे, एक बार में नहीं होगा यार, एक बार में अदरक प्याज का जूस ही आपके डैंड्रफ को क्लीन कर सकता है, या फिर कोई शैम्पूज वगैरह। बहुत से मैंने डीआईवाई शैम्पू भी शेयर किया, आप चाहो तो उसको देख सकते हो। बट हाँ, धीरे धीरे करता है, वाइट हेयर की समस्या को भी दूर करता है एंड बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स को दूर करता है। ओके उसके बाद मैं यहाँ पे एलोवेरा यूज़ कर रही हूँ। आपके पास एलोवेरा नहीं, आप कर्ड यूज़ कर सकते हो। मेरे पास कर्ड नहीं था इसलिए मैंने एलोवेरा यूज़ कर लिया। ओके और एलोवेरा भी हमारे हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। फ्रेश वाला यूज़ करना है, नहीं है तभी मार्केट वाला यूज़ करना, मजबूरी होती है वो। वीडियो पसंद आ जाएगी प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नया हो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा के विथ बेल आइकन, एंड नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरा DIY hair pack, face pack and मेरे makeup video and another video जरूर देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर देना।
एंड यहाँ पे छील लेना है, छीलने के बाद जो भी एलोवेरा का गुदा होगा उसको निकाल के मिक्सी में घुमा लेना है, देन इसमें डाल लेना है, या फिर आप सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ डाल के मिक्सी में घुमा सकते हो। अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है, कर्ड डाल सकते हो, हनी डाल सकते हो, मलाई भी यूज़ कर सकते हो यार, विंटर है। और <clears throat> ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है, अगर आप हिबिस्कस का फ्रेश फ्लावर डालते हो तो वो सेम एलोवेरा की तरह ही काम करता है। प्लस में हमारे ग्रे हेयर्स की समस्या को भी दूर करता है। और मुझे एलोवेरा बहुत ज़्यादा पसंद है बालों में लगाना। इस तरीके से आप कर सकते हो और बहुत ही बेनिफिशियल वाला रिजल्ट मिलेगा आप लोग को अगर वीक में दो बार यूज़ करोगे तो। एंड अगर आप लोग को पसंद आएगा तो फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हेयर आपके स्ट्रेट लगेंगे, बिल्कुल सीधे सीधे से लगेंगे। एक बार में उतने तो नहीं लगेंगे, लेकिन हाँ लाइक पहले से बेटर लगेंगे। ओके, आप लोग देख सकते हो मैं जो भी एलोवेरा का गूदा है उसको अच्छे तरीके से निकाल ले रही हूँ। निकालने के बाद इसको एक मिक्सी बाउल में डालूंगी, उसके बाद इसको घुमा के एक फाइन सा पेस्ट बना लूँगी। देन अपने हेयर मास्क में मिक्स करके उसके बाद अपने क्लीन हेयर पे शैम्पू किए हुए शैम्पू किए हुए हेयर पे एक से दो घंटे के लिए लगाऊंगी, देन वॉश कर लूँगी सिर्फ पानी से। ओके, उसके बाद जब बाल हल्के हल्के सूख जाएंगे तो कोम्ब करूंगी। थोड़े बहुत हल्का चिपका रह सकता है आपके बाल में, नॉट श्योर. अगर आप अच्छे से बिल्कुल बालों को क्लीन करोगे पानी से तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा नहीं। ओके, लेकिन अगर फिर भी एक दो रह जाएगा तो आप लोग टेंशन मत लेना, क्योंकि जब आप बालों को कोम्ब करोगे तो वो इजीली निकल जाएगा। ओके, वैसे शायद मैंने मिक्सी में घुमाया नहीं था, इसके साथ ही मैंने घुमा लिया था एलोवेरा, कड़ी पत्ता। एंड इसको आप लोग देख सकते हो जब भीग गया तो उसके बाद मैंने सबको एक साथ मिक्सी में बिल्कुल फाइन कर लिया था। और जितना ही फाइन कोई भी हेयर मास्क बनेगा उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा। मेन रीज़न ये है क्योंकि फाइन रहेगा तो आपकी हेयर एंड स्कैल्प पे अच्छे से लगेगा। Thank you so much for watching this video. Now.